नमस्कार आप देख रहे हैं संसर टीवी मैं हूँ आपके साथ शालिनी खंडिलवाल आज सरकारी विभागों और संग्ठनों में भरती हुए लगभग 71,000 नवनियुक्त कर्मियों को नियुक्ति पत्र वित्रित किये जा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस कारिक्रब में वर्ट्फुल माध्यम से शामिल हो रहे हैं इस सबसर पर प्रधान मंत्री नवनियुक्त कर्मियों को संबोधित भी कर रहे हैं आईए आपको सीधे लिये चलते हैं कि इस रोजगार मेले से देश भर में 71,000 से भी आधिक नव नियुक्तों को नियुक्ति पत्र मिलने जा रहे हैं सर्व प्रथम मैं माननिय कार्मिक राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंग जी से अनुरोध करती हूँ कि वे अपने स्वागत संबोधन से कारिक्रम का शुबारम करें परमादर्निय प्रधान मंत्री जी रोजगार मेला की इस शंखला के अंतरगत हम चौथा अंक लेकर के आपके सामने व्पस्तित हैं आपने कुछ समय पहले देश वासियों से ये वादा किया था कि आप दस लाख सरकारी नौकरिया उपलब्द करवाएंगे और उसी वादे को निभाते हुए रोजगार मेला का ये सिलसला प्रारंभ हुगा आज भी इस कारिकरम में आपका एक बटन दबाने के साथ ही 71,000 से अधिक निउक्ति पत्र जारी कर दिये जाएंगे इनके लावार थी देश के भिन भिन राजियों एवं केंदर शासित प्रदेशों में फैले हुए है ये निउक्तिया भिन भिन पदों पर भिन भिन स्तर पर की जा रही है और ये निउक्तिया भिन भिन मंत्रालें एवं भिन भिन विभागों में की जा रही है जैसे के रक्षा मंत्राले, ग्रह मंत्राले, हायर एजूकेशन, डिफेंस, इतियादी, इतियादी इसके साथ ही रोजगार मिला के साथ एक नया आयाम जोड़ दिया गया मिशन कर्वयोगी प्रारंभ यानि जो भी न्युक्ति पत्र प्राप्त करेंगे वो उमीदवार मिलने वाली जिम्मेवारी के अनुसार अपना शिक्षन, प्रशिक्षन इस माध्यम से कर सके आज भी पिछली बार की तरहे देश भर्थे 45 स्थान इस कारेकरम से जुड़े हैं जो आपका संबोधन सुनने का इंदजार कर रहे हैं पुर्धान मंतरी जी जब बात रोजगार की होती है तो एक बात का उलेक करना जरूरी बन जाता है आपने देश को ये जाग रूपता दी के रोजगार महज और मात्र सरकारी नौकरी नहीं और आपने गत नौ वर्षों में अनेकों ऐसे अलग-अलग शेत्रों में विकल्प उपलब्द करवाए जिनके माध्यम से नौजवार बिना सरकारी नौकरी के भी अपनी रोजगार अपनी जीवी का सम्मान जनक धंक से कमा सके उधारन के तौर पर आपने लाल के लिए से आवान किया स्टार्ट अप इंडिया स्टार्ट अप इंडिया और देखते ही देखते तीन सो चार सो से बढ़ करके स्टार्ट अप्स की संखिया 90 भबे हजार का अंकड़ा पार कर गई यूनिकान की संखिया 100 का अंकड़ा पार कर गई और भारत दुनिया में स्टार्ट अप इको सिस्टम में तीसरे दर्जे पर आकर के खड़ा हो गया और इसी तारएं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में एक्तालीस पैदान का जंप लगाते हुए 81 दरजे से 40 दरजे पर जा पहुँचें आपने निचले मध्यम वर्ग के लोगों के लिए भी विकल्ब पैदा किये परधान मंतरी स्वानिजी योजना के तहट चार लाख वेंडर पार्टनर्स को लोन प्राप्थ हुए नौजवानों के लिए सरर लोन स्कीम मुध्रा योजना आपने प्रारम्ड की 700 करोड से अधिक राशी वित्रित हो चुकी है 80 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप इसके लावारती है और महत्पूर बात ये के 70 प्रसीशत से अधिक इन में से महिलाएं हैं अरोमा मिशन, पर्पल रेवलुशन, बैंगनी करांती के माध्यम से हजारों किसान, लेवेंडर कर्टिवेशन, एग्री स्टार्ट अप के माध्यम से अपनी रोजगार कमा रहे हैं अर्थ शास्तियों का ये कहना है कि इन्फरास्ट्रक्चर डिवल्मेंट इस अ मेजर सोर्स जाप जनरेशन आपने नाकेवल इन्फरास्ट्रक्चर डिवल्मेंट की गती बढ़ाई उसको स्केलाव किया बलके उसकी रफतार तेस करने के लिए पी-एम गती शक्ती प्लैन आउट रोल आउट किया इसका परिराव ये कि जहां दो हजार चौदा में ग्रामीन शेतर में परधानमंतरी ग्रामसड़क योजना के ठैट मातर तीन दिशमलव आठ लाख किलो मीटर सड़कों का निर्माण हुआ था वही नौ वर्षों में दुगना होकर है साथ लाख किलो मीटर तक जा पहुँचा यदि हम शिक्षा के शेतर में इंफ्रस्रक्चर की बात करें इन सबसे रोजगार महिया हो रहा है तो भारत में दो हजार चौदा में साथ सो पचीस विश्विद्याले थे उन में तीन सो का इजाफा हुआ एड दी रेट अफ वन यूनिवर्ष्टी पर वीक यदि मेडिकल कॉलेजिस की बात करें तो सन दो हजार चौदा में एक सो पैंतालीस मेडिकल कॉलेज थे इस देश में उन में दो सो साथ यानि जितने सत्तर वर्ष में बने थे उससे लगभग दुगने नौ वर्षों में जोड़ दिये गे एड दी रेट अफ वन मेडिकल कॉलेज पर दे यदि डिगरी कॉलेजिस की बात करें तो पांच हजार से अधिक डिगरी कॉलेज एड दी रेट अफ टू कॉलेजिस एवरी डे यातायाद के शितर में इंफरास्ट्रक्चर को जो आपने बल दिया वो इससे जाहर है कि दो हजार चौदा से पहले इस देश में मातर 74, 74 एरपोर्ट्स थे आज दुगने हो गए 9 वर्शों में 147 एरपोर्ट रेलवे की बात करें तो नौर्थीस पूरवोतर कश्मीर घाटी जहां लोगों ने कभी रेल के दर्शन नहीं किये थे आज वहाँ रेल का जाल बिच रहा है रेल की पठ़णिया बिच चुकी है परधान मतरी आवास योजना की बात करें तो आज के दिन भी 11,000 से अधिक मकान प्रती दिन औस दन इस देश में निर्मानित हो रहे है मेटरो रेल के 27 प्रॉजेक्ट इस समय लग चुके है और इतना ही ही परधान मतरी जी आपने अनेकों नए शेत्रों में भी रोजगार के विकल्प खोले उनसे हमें परिच्चत करवाया हमें अउगत कराया जिस तरफ हमारा शाय इतना रुजान नहीं था Honorable Prime Minister Sir You introduced us to the toy industry खिलोने बहुत बड़ी मातरा में बाहर से आयात होते थे आईस्थिती ये है कि इंपोर्ट होने वाले toys में साथ प्रतिशद कमी आई है और भारत से बाहर जाने वाले खिलोनों में साथ प्रतिशद export बढ़ चुका है You also introduced the world to khadi Khadi for fashion, Khadi for nation आज आप ही के प्रयास से एक लाख क्रोर से अधिक Khadi का turnover है और इसकी sale चार गुना बढ़ चुकी है हमारे लिए गर्व की बात है जहाँ इस देश में पहले बाहर से मुबाइल आते थे आज India is one of the major exporter of mobile chips हमारे लिए गर्व की बात है जब अपनी सुरक्षा के लिए हम बाहर से लाए हुए थे हारों का इसमाल करते थे आज हमारा defense export छे गुणा बढ़ चुका है और आने वाले समय के लिए आपने लाल के लिए से आवाग किया hydrogen mission और आने वाले वक्त में इंडिया में भी one of the major exporter of green hydrogen जो आत्म निर्भरता की तरफ भी ले जाएगा और विश्म में clean energy की मोहिम में भारत को एक एहम भूमी का भी देगा आंक्रे तो बहुत हैं लेकिन समय का अभाव हैं लेकिन ये आंक्रे देने भी जुरूरी थे क्योंकि we live in an evidence based era बहुत समय ना लेते हुए मैं केवल इतना कहकर के अपनी बात स्वाप्त करूँगा कि इत्यास के पन्नों में ये सुनहरी अक्षरों में दर्ज किया जाएगा कि 75 वर्षों में जुना हो सका वो प्रधान मंत्री जी आपने 9 वर्षों में कर दिखाया और वो इसलिए कि मोदी जी है तो मुम्किन है धन्यवाद धन्यवाद माननिय मंत्री जी रोजगार मेले की आज की कड़ी देश में तेजी से विकसित होते विश्वस्तरिय इंफ्रस्ट्रक्चर नागरिक सुईधाएं तता युवाओं के लिए निरंतर बढ़ते रोजगार के सुअफसरों का संदेश लेकर आई है इसी संदेश को सभी तक पहुंचाने के लिए प्रस्तुत है एक लगू फिलिम आत्म निर्भरता की पटरी पर युवाज शक्ति के इंजन के साथ तेज गति से बढ़ता भारत आज वैश्विक प्लैटफॉर्म पर विकास की अग्रिम पंक्ती में शामिल है माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के युवाज शक्ति को राष्ट्र शक्ति बनाने के संकल्प से स्टार्ट अप इंडिया मेकिन इंडिया, स्किल इंडिया MSME LEAN जैसे कई अभ्यानों से देश में करोणों युवाओं के सुनहरे भविश्य का मार्ग प्रशस्त हुआ है इनसे रोजगार, निवेश और उद्ध्यमिता के अनेक अवसर तो बने ही हैं साथ ही हमारे देश के युवाओं की आकांगशाएं और सपने भी साकार हो रहे हैं रोजगार स्रेजन की आठ नौ वर्शों की सतत यात्रा में एक नया अध्याय जोडते हुए एक वर्श के भीतर दस लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने का कार्य प्रारंभ हो चुका है जिसके तहट पूरे देश में रोजगार मेलों का आयोजन कर प्रतिभाशाली युवाओं को पारदर्शी निश्पक्ष और सरल प्रक्रिया से नियुक्तियां दी जा रही है भरती प्रक्रिया को पारदर्शी और समय बध्ध तरीके से पूरा करने के लिए UPSC, SSC, RRB और रज्य सरकार की भरती एजनसिया कार्य कर रही है नव नियुक्तों को रेल मंत्राले में अनेक पद जैसे असिस्टन्ट लोको पाइलेट स्टेशन मास्टर, जूनियर इंजीनियर ट्रैक मेंटीनर, पॉइंट्समैन और टेक्नीशनों के साथ-साथ टी-टी-ई, कमर्शल क्लर्ख एवं बुकिंग क्लर्ख ग्रिह मंत्राले में सब इंस्पेक्टर कॉंस्टिबल, स्वास्थे विभाग में डॉक्टर शिक्षा विभाग में अध्यापक लेक्चरर सहित अनेक विभागों में विभिन्न पदों पर पदस्थापित किया गया है नव नियुक्त युवा न केवल अपने परिवार का गौरव बढ़ा रहे हैं बलकि हर विभाग की कार्य कुशलता भी बढ़ा रहे हैं और नागरिकों को मिलने वाली सेवाओं की गुडवत्ता में लगातार सुधार हो रहा है 21. सदी के भारत के लिए मस्बूत आधुनिक कनेक्टिबिटी पर पिछले 9 वर्षों में अभूत पूर्व गती और स्तर पर काम हुआ है सडक, रेल, पोर्ट, एपोर्ट, मास्ट ट्रांस्पोर्ट, वाटवेज और लोजिस्टिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर सभी पर PM गती शक्ती मास्टर प्लान के तहट तीवर गती से काम हो रहा है जहां युआ ट्रांस्पोर्ट सेक्टर के ट्रांस्फोर्मीशन की अगवाई कर रहे हैं और युनिट लोजिस्टिक्स कॉस्ट कम करने में एहम भूमिका निभा रहे हैं भारत के सबसे बड़े पबलिक इंप्लॉयर में से एक भारतीय रेलवे रोजगार स्रुजन में एक महत्वा पूरण योगदान दे रही है आज के रोजगार मेले में लगभग सत्तर प्रतिशत युवाओं की नियुक्ति रेलवे में ही हो रही है और इसके साथ ही साथ अन्य विभागों जैसे बैंक, पोस्ट, रक्षा, उच्च शिक्षा, ग्रिह मंत्राले, स्वास्थे विभाग इत्यादी, अनेक विभागों में भी हजारों युवाद नियुक्ति हो रहे हैं रोजगार मेले के माध्यम से, राष्ट्र निर्माण की रह में युवाशक्ति के जुड़ने से, टूरिजम से लेकर उद्योग धंदे तक, लोजिस्टिक से लेकर कनेक्टिविटी तक, हर क्षेत्र में अपार संभावनाएं और अवसर बनेंगे, जिससे भारत फाइफ ट रिमोट का बटन दबाकर नियुक्ति पत्रों के वितरन के इस राष्ट्र व्यापी अभियान का शुभारव करें मैं आदर्निय प्रधान मंत्री जी से अनुरोद करती हूं कि आज इस विशेश सुहवसर्थ पर देश की युवा महाशक्ति एवं हम सभी का अपने शुब संदेश से मार्क दर्शन प्रदान करें साथियों आज वैशाख्य का पावन पर्व है मैं सभी देश वास्यों को वैशाख्य की लख लख बधाईया देता हूँ उल्लास भरे इस्तिवहार में आज सत्तर हजार से जादा युवाओं को केंद्र सरकार के विबिन्द विभागों में सरकारी नोकरी मिली है आप सभी युवाओं को आपके परिवारजनों को बहुत बहुत बधाई आपके उजवल भविश्य के लिए अनेक अनेक शुप कामना है साथियों विख्सित भारत की संकल्प से सिद्धी के लिए हमारी सरकार युवाओं की प्रतिभा और उर्जा को सही अवसर देने के लिए प्रतिबद्ध है केंद्र सरकार के साथ ही गुजरात से लेकर असम तक उत्तरपदेश से लेकर के महराष्ट तक एंडिये और भाजपा शासिद राज्यों में सरकारी नोकरी देने की प्रक्रियां तेज गती से चल रही है कल ही मध्यप्रदेश में 22,000 से जादा शिक्षकों को नियुक्ति पत्र स्वंपे गए ये राश्ट्रिय रोजगार मेला भी युवाओं के प्रती हमारे कमिट्मेंट का प्रमान है साथ क्यों आज भारत दुनिया की सबसे तेज रपसार से आगे बढ़ने वाली अर्थे बवस्ता है पूरी दुनिया कोवीड के बाद मंदी से जूज रही है ज्यादा तर देशों की अर्थे बवस्ता लगातार गिर्ती चली जा रही है लेकिन इन सब के बीश भारत को दुनिया एक ब्राइड स्पॉर्ड के तौर पर देख रही है आज का नया भारत अब जिस नई नीती और रण नीती पर चल रहा है उसने देश में नई संभावनाओं और नए अवसरों के द्वार खोल दिये है एक समय था जब भारत टेकनोलोजी हो या इंफ्रास्ट्रक्चर एक प्रकार से रियक्टिव एप्रोच के साथ काम करता था बस रियक करना 2014 के बाद से भारत दे प्रो एक्टिव एप्रोच अपनाई है इसका नतीज़े ये हुआ है कि 21 सदी का ये तीसरा दसक रोजगार और स्वरोजगार के वो अवसर पैदा कर रहा है जिनकी पहले कलपना भी नहीं की जा सकती थी आज युआओं के सामने कई ऐसे सेक्टर्स खुल गए हैं जो दस साल पहले उपलब्द तक नहीं थे हमारे सामने स्टार्ट अप्स का उदारण है स्टार्ट अप्स को लेकर आज भारत के युआओं में जवरजस उत्सा है एक रिपोर्ट के मुताबिक स्टार्ट अप्स ने 40 लाग से ज़्यादा डायरेक्ट और इंडायरेक्ट जॉब्स तयार की हैं इसी तरह ड्रोन इंडुस्ट्री हैं आज एगरिज कल्चर हो या डिफेंस सेक्टर इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े सर्वे हो या फिर स्वामित्व योजना ड्रोन की मांग लगातार बढ़ती जा रही है इसलिए बहुत सारे युवा ड्रोन मैंडुफेक्टरिंग ड्रोन फ्लाइंग से जुड़ रहे हैं आपने ये भी देखा है कि बीते आठ नव वर्षों में कैसे देश के स्पोर्ट सेक्टर का काया कल्प हो गया है आज देश भर में नए स्टेडियम तयार हो रहे हैं नई एकेडेमी तयार हो रही है इनमें कोच, टेकनीशन, सपोर्ट स्टाप की जरुवत पढ़ रही हैं देश में स्पोर्ट का बजेट दो गुना होने से भी युवाओं के लिए नए मोके बन रहे हैं साथियों, आत्म निर्भर भारत अभ्यान की सोच और एप्रोच सिर्फ स्वदेशी अपनाने और वोकल फोर लोकल से कहीं जादा है यह सिमित दाइरवाला मामला नहीं है आत्म निर्भर भारत अभ्यान गाउं से लेकर शहरों तक भारत में रोजगार के करोडों नए आउसर पैदा करने वारा अभ्यान है आज आधुनिक सेटिलाइट से लेकर सेमी हाइस्पीड ट्रेन तक भारत में ही तयार हो रही है बिते 8-9 वर्षों में देश में 30,000 से जादा नए और सुरक्षित LHB कोचिज बनाए गए है इनके निर्मान में जो हजारों टन स्टील लगा है अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्स लगे है उन्होंने पूरी सप्लाई चेन में रोजगार के हजारों नए अवसर बनाए है मैं आपको भारत की टॉइ इंडस्ट्री का भी उधान दूँगा अभी जितन्द सिंग जी ने उसका उलेक भी किया बसकों तक भारत के बच्चे विदेशों से इंपोर्ट किये गिये खिलोनों से खिलते रहे ना तो उनकी क्वालिटी अच्छी थी ना ही वो भारतिये बच्चों को ध्यान में रखकर बनाए जाते थे लेकिन कभी किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया हमने आयात होने वाले खिलानों के लिए क्वालिटी परामेटर तै किये और अपनी स्वदेशी इंडस्ट्री को बढ़ावा देना शुरू किया तीन-चार वर्ष में ही टॉय इंडस्ट्री का काया कल्प हो गया और इससे रोजगार के अनेकों नए अवसर तयार हुए हमारे देश में दसकों तक ये एप्रोच भी हावी रही कि डिफेंस एक्विप्मेंट सिर्फ आयात किये जा सकते हैं बार से ही ला सकते हैं हम अपने देश के मेनिफेक्चरर्स पर ही उतना भरोसा नहीं करते थे हमारी सरकार ने इस एप्रोच को भी बदल डाला हमारी सेनाओं ने तीन सो से जादा ऐसे साजो सामान और हतियारों की लिस्ट तयार की हैं जो अब भारत में ही बनाए जाएंगे भारतिये इंडस्ट्री से ही खरीदे जाएंगे आज भारत पंदरा हजार करोड के डिफेंस एक्विप्मेंट विदेशों में निर्यात कर रहा है इससे रोजगार के हजारों अवसर तयार हुए हैं साथियों आपको एक और बात कभी भी भूलनी नहीं चाहिए जब देश ने 2014 में हमें सेवा का अवसर दिया तब भारत में बिकने वाले जादातर मोबाइल फोन विदेशों से आयात किये जाते थे हमने लोकल प्रोड़क्शन बढ़ाने के लिए इंसेंटिव्ज दिये अगर आज भी 2014 से पहले वाली स्थिती होती तो फोरेन एक्षेंज पर हमारे लाखों करोड रुपिये खर्च हो गए होते लेकिन अब हम ना सिर्फ घरेलू जरुनतों को पुरा कर रहे हैं बलकि मोबाइल फोन का निर्याद भी कर रहे हैं दुनिया के देशों में पहुंट रहा है इससे भी रोजगार के हजारों नए अवसर बने हैं साथियों Employment Generation का एक और पक्षा है और वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स में सरकार द्वारा किया गया इंवस्टमेंट हमारी सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स में तेज रप्तार के लिए जानी जाती है जब सरकार केपिटल एक्सपेंडिचर पर खर्च करती है तो बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे रोड, रेलवे, पोर्ड, नई इमारते बहुत सी प्रकार की चीज़े तया हो जाती है इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान में, इंजीनियर, टेक्नीशनियन, एकाउंटेंट, स्रमीक हर प्रकार के उसमें तरह तरह के एक्विक्मेंट, स्टील, सिमेंट, ऐसी भाती-भाती की चीज़ों की ज़रुत पढ़ती है हमारी सरकार के दोरां, पिछले आठ नव वर्षों में, केपिटल एक्ष्पेंडिचर में, चार गुना बढ़ोत्री हुई है इससे रोजगार के नए आउसर और लोगों की आएं, दोनों में वृद्धी हुई है मैं आपको भारतिय रेलिवे का उधान देता हूँ 2014 से पहले, साथ दसकों में, 20,000 किलोमीटर के आसपास, रेलिवे लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ था पिछले नव वर्षों में, हमने करीब करीब, 40,000 किलोमीटर, रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन पुरा किया है 2014 से पहले एक महिने में सिर्फ 600 600 मिटर नई मेट्रो लाइन बनाई जाते रही 600 मिटर आज हम हर महिने लगबग 6 किलो मिटर की नई मेट्रो लाइन बना रहे हैं तब हिसाब मिटर में होता था आज हिसाब किलो मिटर में हो रहा है 2014 में, देश में, सत्तर से भी कम जिलों में, सत्तर से भी कम, सत्तर से भी कम जिलों में गैस नेटवर्क का विस्तार हुआ था आज ए संख्या बढ़कर, 630 जिले तक पहुँच गई हैं, कहां सत्तर जिले और कहां 630 जिले, 2014 तक, ग्रामिन इलाकों में, सडकों की लंबाई भी, 4 लाख किलोमेटर से कम थी आज ए आकड़ा भी बढ़कर, 7,7 लाख किलोमेटर से जादा हो चुका है आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि जब गाउं में सडक पहुंती हैं, तो उसका क्या क्या प्रभाव होता है इससे पूरे इको सिस्टिम में, तेज गती से रोजगार का स्रजन होने लगता है साथियों, ऐसे ही काम देश के एवियेशन सेक्टर में हुआ है 2014 तक देश में 74 एरपोर्ट थे, आज इनकी संख्या 148 हो गई है हम सभी जानते हैं कि एरपोर्ट ऑपरेशन्स में कितने जादा स्टाप की जरुरत पड़ती है आप अनुमान लगा सकते हैं कि इतने नए एरपोर्ट ने भी देश में हजारों नए अवसर तयार किये है और आपने देखा है कि हाली में एर इंडिया ने रिकॉर्ड संख्या में नए हवाई जहाज खरिदने का ओरडर दिया है कई और भारतिय कंप्रियां भी इसी तयारी में है यानि आने वाले दिनों में इस सेक्टर में केटरिंग से लेकर इन फ्लाइट सर्विसिस तक मेंटिनेंस से लेकर ओन ग्राउंड हैंडलिंग तक बड़ी संख्या में नए अवसर तयार होंगे ऐसी ही प्रगती हमारे पोर्ð सेक्टर में भी हो रही है समुदरी तट का जो विकास हो रहा है हमारे पोर्ड जो डेवलाप हो रहे हैं आज हमारे पोर्ड पर पहले की तुलना में कारगो हैंडलिंग दो गुनी हो चुकी है और इसमें लगने वाला समय अब आधा रह गया है इस बड़े बड़लाव ने पोर्ट सेक्टर में भी बड़ी तादाद में नए अवसर तैयार किये है साथियों देश का हेल सेक्टर भी एम्प्लोइमेंट जनरेशन का बहतरीन उधारन बन रहा है 2014 में भारत में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे आज 660 मेडिकल कॉलेज है 2014 में अंडर ग्रेजुएट मेडिकल सीटों की संख्या करीब 50,000 थी आज एक लाग से जादा सीट उपलब्द है आज पहले के मुकाबले दो गुनी संख्या में डॉक्टर परिशाएं पास करके तैयार हो रहे हैं आईश्मान भारत योजना की वज़े से देश में अनेकों नए अस्पताल और क्लीनिक बने हैं यानि इंफ्रास सेक्टर का हर प्रोजेक्ट रोजगार और स्वरोजगार उसमें बड़ोतरी सिनिस्षित कर रहा है साथियों ग्रामिर अर्थववस्ता को गती देने के लिए सरकार जो एप्पियोंस बना रही है सेल फेल गुरुष को लाखो करोन की मदद दे रही है स्टोरेज केपिसिट का विस्तार कर रही है उससे गाउं के विवाओं के लिए अपने गाउं में ही रोजगार के अवसर बन रहे है 2014 के बाद से देश में 3 लाख से जादा नए कॉमन सर्विस सेंटर्स बने है 2014 के बाद से देश के गाउं में 6 लाख किलोमिटर से जादा अप्टिकल फाइबर बिचाया गया है 2014 के बाद से देश में 3 करोड से जादा गर गरीबों को बना कर दिये गए है इन में से 5 करोड से जादा गर गाउं में ही बने है बीते वर्षों में गावों में दस करोड से ज़्यादा सवचाल है डेड़ लाग से ज़्यादा हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स हजारों नए पंचायज भवन इन सभी निर्मानकारियों ने गावों में लाखों युवाओं को काम दिया है रोजगार दिया है आज जिस तरह एग्रिकल्चर सेक्टर में फार्म मेकनाजेशन तेजी से बढ़ा है उससे भी गावों में रोजगार के नए मोके बन रहे है साथियों आज भारत जिस तरह से अपने लगूद्योगों की हैंड होल्डिंग कर रहा है अपने यहां एंट्रेप्रनर्शिप को बढ़ावा दे रहा है इससे बड़ी संख्या में रोजगार काम निर्मान सुनिस्चिद हो जाता है हाली में प्रधान मंत्री मुद्रा योजना ने आठ वर्ष पूरे किये इन आठ वर्षों में मुद्रा योजना के तहद बिना बैंक गारंटी 23 लाग करोड रुपिय का लोन दिया गया है इस में से 70 प्रतिशन लोन महिलाओं को मिला है इस योजना ने आठ करोड नए एंटर्परनर्स तयार किये हैं यानि ये वो लोग हैं जिन्होंने मुद्रा योजना की मदद से पहली बार अपना कोई काम का शुरू किया है मुद्रा योजना की सफलता ने देश के करोड लोगों को स्वरोजगार के लिए होसला दिया है नई दिशा दिखाई है और मैं साथ्यों आपको एक और बात बताना चाहता ग्रासरूट लेवल पर एकोनोमी की ताकत बढ़ाने में माइक्रो फाइनांस का कितना महत्व होता है माइक्रो फाइनांस कितनी बड़ी शक्ति बन करके उभरता है यह हमने इन आट नव साल में देखा है बड़े बड़े अपने आपको माहरती मानने वाले बड़े बड़े अर्थ सास्तर के पंडित मानने वाले और बड़े बड़े माले तुजारों को फोन टेप करकर के लोन देने वाले के आदत वाले लोग पहले कभी भी माइक्रो फाइनांस की ताकत को नहीं समझ पाए आज भी आज भी यह लोग माइक्रो फाइनांस का बजाग उड़ा रहे हैं इनको देश के सामान्य नानकिकी के सामार्थ का समझ ही नहीं है साथ क्यों आज जिन लोगों को नियुक्ति पत्र मिला है उन्हें में विशेश तोर पर कुछ सुझाव अवश्य देना चाहता हूँ आप में से कुछ लोग रेल्वे तो कुछ लोग शिक्षाक से तरह से जूड रहे हैं कुछ लोगों को बैंकों में अपनी सेवाय देने का आउसर मिल रहा है ये आपके लिए देश के विकास में योगदान देने का आउसर है देश दो हजार सैतालिस में प्वेंटी फोर्टी सेवन में जब आज जहांदी के सो साल मनाएगा विक्सिद भारत बनने का लक्ष लेकर आगे बढ़ रहा है और मैं जानता हूँ आज आपकी जो उमर है ये आपके लिए सच्चे अर्थ में अमरित काल है आपके जीवन का ये पचीस वर्ष देश एकदम से तेज गती से आगे बढ़ने वाला माहोल वाला है और उसमें आप योगदान दे जा रहे हैं आप कल्पना कर सकते हैं कितने उत्तम कालखन बहें कितने उत्तम अवसर के साथ देश को आगे बढ़ाने के लिए आज आपके कंधों पर आप नई जिम्मेबारी ले रहे हैं आपका एक-एक कदम आपके समय की एक-एक पल देश को तेज गती से विक्सिद भारत बनाने में काम आने वाली है हाज आप एक सरकारी कर्मचारी के तौर पर अपनी यांतरा भले शुरू कर रहे हैं इस यांतरा में हमेशा उन बातों को याद रखना चाहिए और हमेशा अपने आपको एक सामान्य नागरिक के तौर पर आप पिछले 5 साल से 10 साल चे जब से समझने लगे हैं क्या का मैसूस करते थे सरकार का कौन सा वहवार आपको अखरता था सरकार का कौन सा वहवार आपको अच्छा लगता था आप भी ये जरूर मन में मानिये कि जो बुरे अनुभव आपको आए है आपके रहते हुए किसी भी देश के नागरी को बुरा अनुभव नहीं आने देंगे जो आपको बिती होगी आपके कारण किसी को नहीं बितेगी यही बहुत बड़ी सेवा है अब यह आपकी जिम्मेदारी है कि सरकारी सेवा में आने के बाद दूसरों की उन उम्मीदों को आप पूरा करें अपने आपको योग बनाएं आप मैंसे हर कोई किसी ना किसी रूप में अपने कार्य से सामान्य मानिवी के जीवन को प्रभावित भी कर सकता है प्रेलिद भी कर सकता है उसको निराशा की गर्त में डूपते हुए बचा भी सकता है इससे बड़ा मानवता का क्या काम हो सकता है साथियों आपकी कोशिस होनी चाहिए कि आपके कार्य का सकाराथ में प्रभाव हो आपके काम से सामान्य मानिवी का जीवन बहतर हो व्यवस्ताओं पर उसका विश्वास बढ़ना चाहिए मेरा आप सबसे एक और आग्र है आप समनें कड़ी मेहनत से ये सभलता हासिल की है लेकिन सरकारी नोकरी पाने के बाद भी सिखने की प्रक्रिया को रुकने ना दे कुछ नया जानने नया सिखने का स्वभाव आपके कार्यों और व्यक्तित्व दोनों में प्रभाव जगाएगा ओनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म आई गौट कर्मयोगी से जुड़कर आप अपने स्कील को अपग्रेड कर सकते हैं और सात्यों मैं तो मेरे लिए हमेशा कहता हूं मैं मेरे भीतर के विद्यार्थी को कभी मरने नहीं देता हूं मैं बड़ा विद्वान हूँ मुझे सब आता हैं सब मैं सीख चुका हूं ऐसा भ्रम लेकर के नमब पायदा हूँ आूं नकाम करता हूं मैं हमेशा अपने आपको एक विद्यार्थी मानता हूँ, हर किसी से सिखने का प्रयास करता हूँ, आप भी अपने भीतर के विद्यार्थी को जिन्दा रखना, कुछ न कुछ नया सिखने की कोशिश करते रहना, वो जीवन के नए नए द्वार खोल देगा, साथियों, फिर एक बार वैशाई की का पावन पर्व हो, जीवन का नया आरंब हो, इससे बढ़कर के क्या अवसर हो सकता है, आप सभी के उजवल भविश के लिए पुरह, बहुत बहुत चुप कामना है, एक बार फिर आप सब को बहुत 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 बदाए,